जय हिंद स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब? प्रीवियस सेशन हमने वोकैबुलरी में ईडियम्स एंड फ्रेजेस का अपलोड करा था। आज हम एक नया सेशन आपके लिए लेकर आए हैं, that is phrasal verb. तो पहले मैं आपको ये समझाती हूँ कि फ्रेजल वर्ब्स होते क्या हैं। देखिए, वर्ब्स क्या होते हैं? एक्शन वर्ड्स जैसे run, come, sit, eat, go, these are verbs. अब इनके आगे अगर हम एक प्रपोजिशन लगा देते हैं वो बन जाता है फ्रेजल वर्ब्स। फ्रेजल वर्ब बिल्कुल हमारे ईडियम्स की तरह ही होते हैं। फ्रेजल वर्ब्स का मीनिंग भी कभी डायरेक्ट नहीं होता है, it always gives out an indirect meaning. For example, जैसे अगर एक फ्रेजल वर्ब हम लेते हैं रन इनटू। अब रन का मतलब होता है दौड़ना और इनटू होता है प्रेपोजिशन, जैसे बाहर से अंदर किसी प्लेस में एंटर करना, that is run into. अब इसका मतलब कहीं से भी ये नहीं निकलेगा कि आप भागे दौड़े और अंदर चले गए। रन इनटू का मीनिंग बिल्कुल अलग है। रन इनटू का मीनिंग हो गया किसी से अचानक एक्सीडेंटली सरप्राइजिंगली मिल जाना। सो अब आप देखिए, these are phrasal verbs. तो ये काइंड ऑफ ईडियम्स के पैटर्न पे ही चलते हैं, इनका मीनिंग डिफरेंट होता है, बट इनकी फॉर्मेशन कैसे होती है? Verb plus preposition. तो let us start with the first phrasal verb for today. Alright, the first is aim at. देखिए, मैंने आपके लिए जो फ्रेजल वर्ब सेलेक्ट करे हैं पढ़ाने के लिए, they are some very important ones और जो पास्ट ईयर्स में भी आए हुए हैं या एक्सपेक्टेड है कि अपकमिंग एग्जाम में आ सकते हैं। अब देखिए, एम एट, एम का मतलब बेसिकली होता है किसी ही निशाना लगाना और एट प्रेपोजिशन होता है एग्जैक्ट। जब हम एग्जैक्ट किसी चीज की बात करते हैं तो हम एट प्रेपोजिशन लगाते हैं। तो देखिए, एम एट का कलेक्टिवली मीनिंग निकलता है to point a weapon at someone और समथिंग। जब हम किसी की तरफ बंदूक बंदूक आप कह सकते हो कि पॉइंट आउट कर देते हैं या कुछ एम करते हैं, निशाना लगाते हैं, that is the meaning of aim at. अब नेक्स्ट है आस्क अराउंड। अब देखिए, आस्क मतलब पूछना, अराउंड मतलब आसपास। तो आस्क अराउंड का मतलब होता है जब हम एक ही चीज को रिपीटेडली पूछते रहते हैं आसपास जो लोग हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका वॉलेट खो गया तो आपके आसपास जितने लोग हैं आप पूछेंगे ना कि क्या तुमने देखा मेरा पर्स, तुमने देखा, तुमने देखा। That is the meaning of ask around, ask many people the same question. अब देखिए, इनके आगे प्रेपोजिशन बदल सकता है। आस्क फॉर आ गया तो आस्क फॉर का मतलब होगा किसी चीज के लिए पूछना। So similarly meanings will change. The next is add up to something. देखिए, ऐड मतलब जोड़ना, अप टू जैसे लिमिट, तो ऐड अप टू समथिंग का मतलब हो गया इक्वल कर देना, total. Basically add up to का मतलब होता है इक्वल टू टोटल। जैसे आपने कुछ परचेसिंग करी तो हम बोल सकते हैं your bill adds up to 1000 rupees, मतलब टोटल आपके बिल का कितना है 1000। सो एड अप टू का मतलब होता है टोटल।
The next one is back. अब देखिए मैंने बैक वर्ब सेलेक्ट करा है आपके लिए। I selected the verb back. अब देखिए बैक के आगे जैसे जैसे हमारा प्रपोजिशन चेंज होता रहता है, इसके कितने सारे मीनिंग्स निकलते हैं। बैक समबडी अप का मतलब होता है to support someone. Back somebody up का मतलब होता है, I have picked up the second one students, backup, support. अब जैसे आप लोगों के पीछे बैकअप है अपने पेरेंट्स का, if you fail in this exam you have an option of joining the family business or doing something else, so वो आपके लिए एक बैकअप है। तो जब हमारे पास एक सपोर्ट होता है, that is a backup. ठीक है, बैकअप का एक और मतलब है, look at the first one, reverse. जैसे गाड़ी रिवर्स करना, उसको भी हम बोलते हैं back up your car, means reverse. Then the next one is back down. Back down का मतलब होता है to withdraw your position in a fight, argument और प्लान। तो बैक डाउन का मतलब होता है जब हम पीछे हट जाते हैं, जब हम, आप कह सकते हो हार मान लेते हैं या हम अपना सपोर्ट खींच लेते हैं, that is the meaning of back down. Alright, the next one is back off. Back off होता है पीछे हटना। When you leave an emotional situation or to allow someone to handle something alone, means आपने साथ छोड़ दिया किसी का। You were there with a friend for a particular cause or a situation, but you suddenly backed off, means आप पीछे हट गए, आपने अपना support छीन लिया। And the last one is back up again, to walk or drive a vehicle backwards. ये हम already कर चुके हैं जो हमने करा था reverse. So see, backup के कितने सारे आप देख सकते हैं, ये सारे phrasal verbs हैं। एक बैकअप का मतलब होता है रिवर्स करना, जैसे गाड़ी को रिवर्स करना। दूसरा बैकअप हो गया जब हमारे पीछे एक सपोर्ट होता है। अच्छा, बैकअप एक चीज के लिए और यूज होता है स्टूडेंट्स, सपोर्ट हमारे पीछे हमारे पेरेंट्स का भी हो सकता है, फिजिकली भी हो सकता है। प्लस बैकअप जो होता है एक किसी डिवाइस का भी हो सकता है। अगर लाइट चली जाती है तो जनरेटर या इन्वर्टर ऑन हो जाता है, so that is also a backup. ठीक है, बैकअप प्लान्स होते हैं। अगर प्लान ए फेल हुआ तो आपका प्लान बी स्टार्ट हो जाएगा, तो वो भी होता है बैकअप। तो basically it's a support whether physically or through a device. I'll write here physically or through a device. Next is back down, which we've done. Back down is withdraw your position in a fight, पीछे हट जाना। Back off, किसी का support साथ छोड़ देना। Now let us come to the next phrasal verb, beef up. Beef up होता है to make changes or an improvement. This is a good one students, and this is I think a new one for you people. Beef up का मतलब होता है किसी चीज में changes करना, बदलाव लाना, to make improvement or changes in something. Alright, then the next one is Bite off simple है। बाइट का मतलब क्या होता है? जैसे दांतों से कोई चीज काटना, जैसे एप्पल को हमने बाइट करा तो bite off, OFF। Now these are certain things which you need to remember. जैसे आपको फिलअप्स में आ जाएगा बाइट ऑफ में OF का ऑप्शन, OFF का, अब वहां आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि कौन सा वाला ऑफ आएगा। तो बाइट ऑफ होता है OFF, to use your teeth to bite a piece of something. The next is blow out and blow up. देखिए ये दो इंपॉर्टेंट phrasal verbs हैं ब्लो के, ठीक है। ब्लो आउट होता है टू एक्सटिंग्विश और make a flame stop burning, आग बुझाना। सिंपल ब्लो आउट का मतलब होता है आग बुझाना, ठीक है। तो the fire was blown out by the fireman means extinguish, आग बुझाना। एंड दूसरा होता है blow up, to make something explode. किसी चीज को जब आप उड़ा देते हैं, जैसे मूवीज में आपने देखा होगा ना, गाड़ी खड़ी है उसमें बम फिट हो गया, वो गाड़ी में एकदम आग लग गई और गाड़ी उड़ के हवा में गई, that is basically blow up, when something just bursts and moves up in air. The next idiom is, sorry, phrasal verb students, break into. अब देखिए ये सारे ब्रेक के हैं, break into, break off, break out, break through, break down, again break down and break something down. They are very very important. पहला ब्रेक इनटू। ब्रेक इनटू का मतलब होता है किसी जगह पे इलीगली या विदाउट परमिशन जब हम घुस जाते हैं। जैसे कोई चोर है किसी घर में घुस गया तो ऑब्वियसली विदाउट परमिशन ही घुस रहा है ना, विंडो से या बैक डोर से। So we can say the thief broke into the house. तो देखिए ब्रेक इनटू का मीनिंग होता है to enter a place illegally with the use of force. Next is break off. OFF जैसे कंप्लीटली हट जाना, और ब्रेक मतलब काट देना, तोड़ देना। तो ब्रेक ऑफ का मतलब होता है to remove a part of something with force. कोई चीज है आपने उसको काट दिया, ब्रेक कर दिया with force. Next is break out, to escape from a place, basically to evade, कहीं से भाग जाना, that is break out. जैसे कोई प्रिजनर है वो जेल से चोरी छिपे भाग गया, so the prisoner broke out of jail. The next one, break through, to make a way through a barrier. Break through होता है जब आपको एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म मिल जाता है to do something in life, so that is a break through. You have to work hard to achieve a break through, means to get a startup in your life, something big. So break through का मतलब निकलता है to make a way through a barrier और सर्विस। आप किसी रुकावट को पार करके जब आगे निकल जाते हैं, that is break through. And I think everybody, हम सब एक ब्रेक थ्रू का वेट करते हैं लाइफ में। The next is break down. Break down का मतलब होता है, देखिए अब ब्रेक डाउन के दो मतलब हैं, एक है स्टॉप फंक्शनिंग व्हीकल और मशीन और दूसरा है get upset. Both of them are very very important students, they can come in exam. The first break down means stop functioning of a vehicle और मशीन। कई बार क्या होता है, चलते चलते हमारी गाड़ी खराब हो जाती है तो हम बोल सकते हैं our car broke down. तो जब कोई भी कार हो गई, कोई या मशीनरी है, ऑटोमोबाइल है, रनिंग कंडीशन में एकदम स्टॉप हो जाए, खराब हो जाए, तो उसके लिए हम ये फ्रेजल वर्ब यूज कर सकते हैं break down.
The second breakdown is to get upset, basically emotional. जब हम कोई बुरी खबर सुनते हैं और बुरी तरीके से टूट जाते हैं, इमोशनली we are weak या इमोशनली हम टूट जाते हैं, या किसी की डेथ की खबर सुन ली and then we can't control our emotions, we cry a lot, that is also the meaning of the phrasal verb break down. तो ब्रेक डाउन का ये भी मतलब निकलता है to get upset. Then the next one is break something down, मतलब to divide into smaller pieces. किसी चीज़ के बहुत सारे पीसेस कर देना, टुकड़े कर देना। कोई भी चीज़ अगर आपने उसके बहुत सारे टुकड़े करने हैं तो हम बोल सकते हैं break it down into pieces. तो जब किसी भी चीज़ के बहुत सारे छोटे छोटे पीसेस करने होते हैं तो हम ब्रेक डाउन का यूज़ कर सकते हैं। अब आप देखिए इसमें जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वंस हैं, they are break out, break into and break down. Break down के दोनों मीनिंग स्टूडेंट्स बहुत ज़रूरी हैं। The next one is okay, अब ये देखिए ये सारे ईडियम्स हैं ब्रिंग के। ब्रिंग मतलब लाना, बट जब हम इनको एज अ phrasal verb बनाएंगे तो इनके मीनिंग बहुत चेंज हो जाते हैं। तो ब्रिंग बैक का मतलब होता है, बैक मतलब वापस, तो ये तो I think simple है। कोई भी चीज़ वापस लेना, आपने किसी को कोई चीज़ दी और आपने उसे वापस ले ली तो ब्रिंग बैक। आप क्या बोलेंगे उसको? ब्रिंग बैक my notes, मतलब मेरे नोट्स वापस लेकर आओ। The next is bring over, to bring someone और something from one place और एरिया टू अनदर। जब हम एक चीज़ को एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं उसका मतलब होता है ब्रिंग ओवर। जैसे अगर आप अपने फ्रेंड के घर स्टडी करने जा रहे हो तो आप अपनी नोटबुक्स अपने घर से उसके घर लेकर जाओगे ना, तो आप बोलेंगे bring over, I brought over my books from my house to my friend's house. The next is bring up. This is a very important one. Bring up का मतलब होता है basically, see it's written here also, दो ब्रिंग अप है। पहला ब्रिंग अप है to bring something from a lower up to a higher level, lower level से हायर लेवल पे जाना। अगर आप नीचे है ग्राउंड फ्लोर पे, आप फर्स्ट फ्लोर पर कोई चीज ला रहे हैं तो जो आपको लाने को बोल रहे हैं वो क्या बोलेगा? Bring it up. Up मतलब होता है क्योंकि ऊपर, अप मतलब ऊपर, डाउन मतलब नीचे, तो ब्रिंग it up मतलब इस चीज को ऊपर लेकर आओ, एक लोअर लेवल से ऊपर लेकर आओ। और दूसरा जो ब्रिंग अप है जो मैंने यहाँ पर हाईलाइट करा है देखिए, इसका मतलब होता है टू रेज अ चाइल्ड, पाल पोस के बड़ा करना, to raise a child. This is also a very very important one. Bring up का मतलब होता है टू रेज अ चाइल्ड, पाल पोस कर बड़ा करना, like he was brought up by his grandparents. Then bring somebody down, down मतलब नीचे। अब यहाँ पर ये नहीं निकलता मीनिंग कि आप उस चीज को नीचे लेके जा रहे हो, बोल सकते हैं ब्रिंग it down मतलब अब आप फर्स्ट फ्लोर पे हो, कोई सेकंड फ्लोर, कोई सॉरी ग्राउंड फ्लोर पे खड़ा है, वो आपको ऊपर से नीचे कोई चीज लाने को बोल रहा है तो वैसे बोल सकता है bring it down. But bring down का एक और मतलब निकलता है टू मेक समवन अनहैप्पी, किसी को नाखुश करना। And the last one is again bring up, start talking about a subject. तो अभी हमने बेसिकली क्या सीखा है?
हमने ये सीखा है कि देखिए ब्रिंग अप के तीन मतलब हैं, एक बार इसको रिवाइज कर लेते हैं। ब्रिंग अप के तीन मतलब हैं। एक तो ब्रिंग अप का मतलब हो गया पाल पोस के बड़ा करना, जैसे after his parents death he was brought up by his child. दूसरा ब्रिंग अप का मतलब होता है, क्योंकि अप का मतलब ऊपर की तरफ भी होता है, तो अगर कोई चीज नीचे से ऊपर लेवल पे लाना हो तो आप बोल सकते हैं ब्रिंग it up. और तीसरा मतलब है ब्रिंग अप का start talking about a subject, किसी भी सब्जेक्ट के बारे में बात करना। जैसे अगर क्लास चल रही है और कोई स्टूडेंट एकदम से कोई नया टॉपिक लेकर आ रहा है क्लास में डिस्कशन का, तो हम बोल सकते हैं he brought up a good subject और he brought up a new topic in the class to discuss. तो इस तरीके से देखिए ब्रिंग अप के तीन मीनिंग्स निकलते हैं और तीनों आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं। Then bring back, bring over हो गया था, and bring down. I repeat, bring down का मतलब होता है, अगेन दो मतलब होंगे, या तो किसी चीज़ को हायर लेवल से नीचे लेके जाना, ब्रिंग it down, या फिर किसी को अनहैप्पी करना। The next one is brush off. To remove something with your hand, brush up to practice and review your knowledge or a skill that haven't used in a while. जब हम सपोज हमने ड्राइविंग सीखी या स्विमिंग सीखी या कोई भी स्किल है वो सीखा, ठीक है, और हमने बहुत साल या टाइम तक उसको प्रैक्टिस नहीं करा, तो हम आउट ऑफ प्रैक्टिस हो जाते हैं। जब हम उसको करने की कोशिश करते हैं तो we are not confident या हमें समझ नहीं आता कि हमें कैसे करना है। तो ब्रश ऑफ your skills का मतलब होता है बेसिकली कि आपको उसको दोहराना है। You have to brush up भी बोलते हैं, ब्रश ऑफ भी बोलते हैं। तो आपने उस चीज़ को बाहर लेकर आना है, आपका जो भी वो स्किल है आपने उसको रिवाइव करना है। Basically you have to revive a skill that you have forgotten. So basically brush up to practice and review. तो देखिए यहाँ पर ब्रश अप लिखा भी हुआ है, तो ब्रश अप का मतलब होता है to revive, basically to review your knowledge that you have forgotten. और ब्रश ऑफ, ऑफ मतलब हटा देना, तो ब्रश ऑफ का मतलब हो गया जैसे कि कोई भी डस्ट है, कहीं मिट्टी है, आपने उसको एक ब्रश लिया या कपड़ा लिया, आपने उसको साफ कर दिया, तो it can be brush off. तो ब्रश ऑफ का मतलब होता है, I repeat, to remove something, dust, particle, insect with your hand, और it can be with anything else also, a piece of cloth और maybe a brush और समथिंग, कोई छोटा सा कोई इक्विपमेंट है या। और ब्रश अप का मतलब होता है अपनी आप कह सकते हो नॉलेज को या वो स्किल्स जो आप भूल चुके हो उसको रिवाइव करना। The next one is build in या build into, to add a fixture और component to a certain area और प्लेस थ्रू कंस्ट्रक्शन। तो जब हम कंस्ट्रक्शन करते हैं, कंस्ट्रक्ट करा हमने, एक बहुत बड़ी बिल्डिंग खड़ी कर दी, that is the meaning of build into, ठीक है। So it was build into a temple, मतलब पहले कुछ भी नहीं था and suddenly the place it got built into a temple, तो मतलब वहां पे क्या बन गया, एक टेम्पल बन गया। This is an easy one.
The next is bump into. Bump into exactly वैसा ही है स्टूडेंट्स जैसे मैंने अभी आपको एक एग्जाम्पल शेयर करा था रन इनटू का। तो बम्प इनटू भी सिमिलर है, किसी से अचानक मिल जाना, when you meet people by accident और अनएक्सपेक्टेडली, जब आपने उम्मीद ना करा हो और आप अपने पुराने कॉलेज फ्रेंड या स्कूल फ्रेंड से अचानक कहीं मॉल गए और वहां मिल गए, तो तब हम यूज कर सकते हैं बम्प इनटू या रन इनटू। नेक्स्ट is, देखिए अब बर्न करते हैं। बर्न के तीन है, burn down, burn out, burn up. When someone uses fire to destroy a structure, तो बर्न डाउन होता है किसी चीज को बिल्कुल फिजिकली जब हम डिस्ट्रॉय कर देते हैं जला के, जैसे तो अब बोलते हैं हम burn down. And someone uses fire to destroy a structure, like it was burn down means उस चीज को बिल्कुल ही आग से जला के खत्म कर दिया गया। Next is burn out, when a candle stops burning because there is nothing left to burn. So that is basically that is the meaning of burn out. तो बर्न आउट का मतलब होता है जैसे अगर एक मोमबत्ती जल रही है और मोमबत्ती बुझ जाती है because या तो उसका वैक्स खत्म हो गया या हवा चली, कई बार हवा चलती है तो कैंडल एकदम बुझ जाती है ना, तो उसके लिए भी आप यूज कर सकते हैं बर्न आउट। उसके लिए हम ब्लो आउट भी यूज कर सकते हैं। Then burn up, to destroy और to destroy something with heat और फायर। किसी भी चीज को जब हम बिल्कुल खत्म कर देते हैं आग से या हीट से, तो उसके लिए हम बर्न अप यूज कर सकते हैं। तो अब आप अगर देखेंगे बर्न डाउन और बर्न अप आपको सिमिलर लग रहे हैं because दोनों का यही मतलब निकलता है जब हम आग से किसी चीज को खत्म कर देते हैं। But the only difference is burn down होता है कि जब कोई पर्पसली किसी चीज को मिटाने की कोशिश कर रहा है, कोई एविडेंस है, कुछ है, कोई बिल्डिंग है, कोई घर है, पर्पसली किसी को मिटाने की कोशिश कर रहा है, तब हम बर्न डाउन का यूज करते हैं। और बर्न अप होता है मे बी एक्सीडेंटली आग लग गई और कोई चीज डिस्ट्रॉय हो गई। The next is burst out. Burst out होता है to suddenly do or say something. Burst मतलब फटना, तो अचानक से जब कुछ हो जाए तो बर्स्ट आउट का मतलब होता है जब कोई कुछ बोलना अचानक से कुछ बोल देता है जो आपने एक्सपेक्ट ना करा हो, या अचानक से हंस देता है, तब हम बोल देते हैं burst out. To suddenly do or say something, मतलब समथिंग which was unexpected और एकदम से कोई ऐसी बात कह दे या मे बी हंसे, क्लास चल रही है और एकदम से कोई स्टूडेंट जोर जोर से हंसना शुरू कर दे, तो हम बोल दे सकते हैं he bursted out with laughter. The next one, देखिए अब call. These are students very very important ones. Call के सारे ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला हम करते हैं कॉल ऑफ। स्पेलिंग चेक कर लीजिए, OFF। Call off का मतलब होता है बेसिकली टू कैंसिल। कोई भी इवेंट है वो किसी वजह से बिल्कुल कैंसिल हो जाए, पोस्टपोन नहीं कह रहे हैं हम, कह रहे हैं कैंसिल, तब हम बोलते हैं कॉल ऑफ। जैसे the match was called off due to bad weather, bad weather की वजह से मैच को कैंसिल, रद्द कर दिया गया। तो this is a very important one. The next is call up, to be chosen to take part in a military mission. जब किसी को स्पेशली बुलाया जाए किसी मिशन में पार्ट लेने के लिए, so he was called up by the team.
The next is call around, phone many different places और पीपल। हमने एक ईडियम अभी सॉरी फ्रेजल वर्ब करा था ask around. Call around similar ही है, जब आप एक ही चीज के लिए बार बार बहुत लोगों को फोन करते हैं, that is the meaning of call around. ठीक है, आपका कोई गाड़ी का पार्ट नहीं मिल रहा, so you will be calling in different different service stations कि आपके पास अवेलेबल है, आपके पास अवेलेबल है या आपके पास अवेलेबल है। That is the meaning of call around. The next one is call somebody back. This is simple. Call back मतलब to return a phone call. आपने मिस्ड कॉल देखी और हमने किसी को वापस फोन करा, उसका मतलब होता है call back. So again this is a simple one. अब आते हैं next one, call off. Okay, this we already done, to cancel. Call off का मतलब होता है टू कैंसिल। अब जो नेक्स्ट है student, this is very very important, call on somebody. देखिए कॉल ऑन समबडी दो बार लिखा है बेसिकली, तो इसका मतलब होता है, एक होता है आस्क फॉर एन आंसर और ओपिनियन, और दूसरा होता है विजिट समबडी। ये वाला जो मीनिंग है to visit somebody, this is important. ये आपको CDS exam में पास्ट ईयर में आया हुआ है, तो पहले इसी को करते हैं। कॉल ऑन का मतलब होता है विजिट समबडी, मतलब जब हम किसी को विजिट करते हैं, आप किसी के घर जाते हैं मिलने, that is to visit. I called on my friend last night but she was not at home, means I visited my friend but she was not at home. So call on का मतलब होता है to visit somebody. Then the next is call on somebody, ask for an answer और ओपिनियन। जब हम किसी से कोई आंसर या ओपिनियन या राय उनकी मांगते हैं, पूछते हैं, सो कॉल ऑन का मतलब यहाँ पर हो गया, कॉल ऑन समबडी का मतलब हो गया when we ask for an answer. Let's say the teacher called on me for question number 1, मतलब टीचर ने मुझे बुलाया क्वेश्चन नंबर 1 के लिए, टीचर ने मुझसे पूछा। तो call on has two meanings, पहला है to visit somebody which is very very important, please remember, और दूसरा कॉल ऑन होता है किसी से कोई जवाब मांगना। Next is call up. Call up मतलब किसी को फोन करना, सिंपल है, I called him up but he didn't receive my call. तो इसमें जो कॉल के बहुत इंपॉर्टेंट वाले हैं, एक आप कॉल ऑफ ध्यान रखेंगे, बाकी सिंपल है, हम अपने नॉर्मल स्पोकन इंग्लिश में बहुत यूज करते हैं call back, call off, call up, तो वो सबको पता होंगे। Then call on somebody and call on somebody, these are few ones which you have to remember. Then the next is calm down. Simple है, काम डाउन मीन्स रिलैक्स। जब हम बहुत गुस्सा होते हैं उसके बाद हमें फ्रेंड्स समझाते हैं कि काम डाउन मतलब रिलैक्स करो, don't be agitated, don't be angry. So that is the meaning of calm down, to relax after being angry. Next, Care for, care for का मतलब होता है किसी का ध्यान रखना, to nurture और take care of someone और समथिंग, ठीक है। We should take care, अगर टेक वर्ड लगा रहे हैं तो ऑफ लगता है। We should take care of our parents, but we should care for our parents. तो ये डिफरेंस आपको ध्यान रखना है। अगर आप टेक केयर बोल रहे हैं तो ऑफ आ जाता है, बट अगर आप केयर बोल रहे हैं, सिर्फ टेक नहीं लगा रहे हैं वर्ब इससे पहले, तो फॉर आ जाता है। We should care for everyone. The next one, carry. Carry away, carry on, carry out. Again very important ones. Carry away, to do something out of the ordinary due to strong emotions. कई बार हम बोलते हैं ना, he got carried away, मतलब वो इतना ज़्यादा इमोशंस में खो गया कि उसको संभालना ही मुश्किल था। उसको एक लाइन बोलने के लिए कहा था और वो बोलते बोलते इतना इमोशनल हो गया कि वो 10 लाइन बोल गया और अपनी कुछ पर्सनल चीज़ें भी बोल गया। That is the meaning of carry away, मतलब इमोशंस के बहाव में मत खो जाओ। तो that is the meaning of carry away, important. Then carry on, carry on means जो काम कर रहे हो just keep on doing it. So carry on with your work, teachers कितना बोलते हैं ना स्टूडेंट्स को, just carry on with your work means जो कर रहे हो continue doing it. So again a very very important one. And carry out, to move something or someone from one place to another using your arms or object. Carry it out मतलब किसी चीज़ को जब हम अपने हाथों में, आर्म्स में, ऑब्जेक्ट में, कोई भारी चेयर है, कोई भारी टेबल है, हम उसको उठा के बाहर लेके जा रहे हैं, तो हम बोलते हैं कैरी आउट। किसी चीज़ को, बेसिकली हैवी चीज़ को जब लिफ्ट करके लेके जाते हैं। अच्छा स्टूडेंट्स, कैरी आउट का एक और मतलब होता है, that is basically हम बोल सकते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के लिए। जब हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को अच्छे से निभाते हैं, जब हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को अच्छे से निभाते हैं, तब भी हम बोल सकते हैं carry out, carry out your responsibilities properly. So basically carry out has two meanings. पहला हो गया कोई चीज़ जब हम अपने आर्म्स में हैवी चीज़ है उसको लिफ्ट अप करके उठा के लेके जाते हैं from one place to another, that is carry it out. और दूसरा कैरी आउट का मतलब होता है रिस्पॉन्सिबिलिटीज को अच्छे से निभाना। The next one is catch on and catch up. Catch on to understand और रियलाइज समथिंग. कैच ऑन का मतलब होता है किसी चीज़ को समझना या रियलाइज करना that yes it's right और it's wrong. So you must catch on few things which are very important in life, means understand and realize. The next one is catch up. This is a very important one. इसका मतलब होता है to move faster to reach someone or something that is ahead of you. Basically catch up, अगर आपको किसी के लेवल पे पहुंचना है तो आपको अपनी पेस बढ़ानी पड़ेगी, चाहे वो फिजिकली हो चाहे जिस तरीके से भी हो। अगर आप रेस कर रहे हैं किसी से और आपको उसको कम्पीट करना है तो आपको अगर उसके लेवल पे आना है तो आपको तेज दौड़ना पड़ेगा। या अगर दो स्टूडेंट्स, एक स्टूडेंट बहुत फास्ट है पढ़ाई में, दूसरा स्लो है, तो अगर उसको दूसरे वाले के लेवल पे आना है तो उसको स्पीड अप करना पड़ेगा, उसको अपनी पढ़ने में उसको तेजी दिखानी पड़ेगी। So that is the meaning of catch up. So you will have to catch up. Okay, you will have to study hard to catch up with the other student. तो कैच अप का मतलब होता है सेम लेवल पर आना, दूसरा पर्सन जिस लेवल पर है। This is an important one. The next is chicken out. Okay, I am sure ये काफी स्टूडेंट्स ने नहीं सुना होगा। Chicken out is important one. Chicken out का मतलब होता है to refrain from doing something because of fear. डर की वजह से जब हम किसी काम को करने से रुक जाते हैं या अपने आप को रोक लेते हैं। रिफ्रेन का मतलब होता है रोक लेना। तो जब डर की वजह से हम कोई काम करने से अपने आप को रोक लेते हैं, पीछे हट जाते हैं, that is the meaning of to chicken out. Okay, then the next one, check in, check out, check somebody out, something out. Simple है। चेक इन मतलब to enter a hotel, check out to leave a hotel. ये सिंपल है। जब हम कहीं वेकेशन पे भी जाते हैं so we always check in a hotel और we check out a hotel. अब ये जो लास्ट वन है, check something out, this is a good one. इसका मतलब होता है to look carefully at someone और to investigate. Like before hiring anyone to the company we must check out the details. मतलब हमें पूरी छानबीन कर लेनी चाहिए, आजकल आईडीज चेक कर लेनी चाहिए। That is the meaning of check out, मतलब टू इन्वेस्टिगेट समवन, पूरी उसकी छानबीन कर लेना, इंफॉर्मेशन निकाल लेना। That is the meaning of check out. This is an important one. और जो चेक इन और चेक आउट पहले हमने करे हैं, I am sure वो तो आप सबको पता होंगे, they are very commonly used. The next is cheer up, cheer somebody up. Cheer up, जब हम बहुत उदास होते हैं तो हम बोलते हैं ना कम ऑन चीयर अप, मतलब खुश होना। तो चीयर अप का मतलब होता है खुश होना या किसी को खुश करना। So again simple ones but yet important. The next is chip in. Chip in का मतलब होता है टू हेल्प, चाहे आप उसको फिजिकली हेल्प करो चाहे फाइनेंशियली हेल्प करो। अगर आप चिप इन, आप किसी को प्रॉब्लम है, कुछ फाइनेंसेस का प्रॉब्लम है, तो सब अगर थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूट करें और उस पर्सन की मदद कर दे तो उसके लिए कितना अच्छा हो जाएगा। तो that is the meaning of chip in. या अगर कोई काम जल्दी ख़त्म करना है तो वो एक पर्सन नहीं कर पा रहा और सब मिल के यूनाइट होके हेल्प करें उस पर्सन को उस काम को ख़त्म करने के, तो that is also chip in. तो चिप इन का मतलब होता है जब हम फाइनेंशियली या physically we come forward and help someone. So that is the meaning of chip in. So let's chip in and get the work done. So means साथ आके काम को खत्म कर देते हैं।
The next one is clean up. Clean up simple है students, clean up your room बोलते हैं, मीन्स अपना रूम साफ करना, क्लीन अप your closet, अपनी अलमारी साफ करना। So clean it up, clean up the mess, mess जो भी है उसको क्लीन करना। The next is clear out and clear up. This is a good one. Clear out to remove things completely from an area और प्लेस। अगर किसी जगह में कुछ भी एक्स्ट्रा सामान रखा है और उसको आपको हटाने को बोला जाए तो बोला जाता है क्लियर अप the place, मतलब जितना सामान यहाँ रखा है इसको हटाओ, यहाँ से रिमूव कर दो। सो क्लियर अप और क्लियर आउट। और क्लियर अप होता है टू do something और सॉल्व अ प्रॉब्लम और मिसअंडरस्टैंडिंग। अगर दो फ्रेंड्स हैं, उनमें लड़ाई हो गई और आपस में कोई मिसअंडरस्टैंडिंग है, किसने ये बोला उसने वो बोला, तो हम क्या बोलेंगे, just clear up your misunderstanding. तो क्लियर आउट होता है जब कोई रूम में कोई सामान रखा है और हमें उसको हटा देना है उस रूम से, तो हम बोलते हैं क्लियर आउट। और क्लियर अप होता है कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई दो फ्रेंड्स में या कुछ लोगों में, उनको बात करने से, समझौता करने से ख़त्म कर देना, that is the meaning of clear up. Then the next one is clog up. This is a very good one. Clog up होता है जब कोई चीज़ जैसे ड्रेन नाली होती है उसमें कुछ कूड़ा फंस जाए तो आपका जो वाटर है वो पास नहीं हो पाएगा, वो अटक जाएगा। That is clog up. Basically when something in a drain or valve prevents the flow of water or other liquids. जब आप पानी इजीली कहीं नहीं पास हो पा रहा है because something gets stuck in between some dirt or any material, तब हम बोलते हैं clog up. Like some dirt has clogged up in the pipeline, so the water is not able to flow. Alright, then the next one is close down and close off. अब ये भी अच्छे हैं students. When the activities and services of a business permanently ends, जब कोई बिजनेस है, ऑर्गेनाइजेशन है, कंप्लीटली शट डाउन हो गया तो हम बोलेंगे क्लोज डाउन। जैसे इंडिया में अगर कोई भी फ्रेंचाइजी है वो कम्प्लीटली बंद हो गई, so we can say it has close down, मतलब कंप्लीटली एंड, शट डाउन, उसका खत्म हो चुका, अंत हो गया। और दूसरा होता है close off, to block an entrance और पाथवे। जब हम एक एंट्रेंस या पाथवे, कोई रास्ता है, वहां पर एक ऑब्स्टिकल लगा देते हैं, बैरियर लगा दिया, you know we create a hurdle कि जिससे कोई निकल ना पाए, that is the meaning of close off, means रास्ता किसी का बंद कर देना, just close off the way या क्लोज ऑफ the path, मतलब किसी भी एक्सटर्नल डिवाइस से बैरियर्स लगा दिया, रास्ता बंद कर देना या कोई हर्डल क्रिएट कर देना, that is close off. You can see OFF off. और क्लोज डाउन होता है जब कोई बिजनेस परमानेंटली बंद हो जाता है।
Alright, the next is again come, very important. इसको देखते हैं, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट वंस कर लेते हैं। Come about when something happens or occurs. So come about का मतलब होता है जब कोई चीज होने वाली है या अचानक हो जाती है। I don't know from where it came about, मतलब ये चीज़ कहाँ से उत्पन्न हुई, कहाँ से उठी है, ये मैटर बात कहाँ से उठी है, I don't know. So come about का मतलब है when something just happens or occurs all of a sudden. The next is come apart. Apart मतलब अलग अलग, तो कम अपार्ट होता है ज़्यादातर जब एक चीज़ के दो टुकड़े हो जाए, ठीक है, जैसे चेयर है उसका लेग है या टेबल है वो अलग हो गया, अटैच्ड है चेयर से, तो you can say both the parts just came apart. Then come back मतलब वापस आना, कम बैक होम, तो बेसिकली कम बैक मतलब वापस आना। Come down, come down to, तो एक तो कम डाउन हो गया हायर लेवल से लोअर लेवल पर आना, जैसे कम डाउन मीन्स कोई पेड़ पे है तो हम उसको उतरने के लिए बोल रहे हैं, so we can say just come down, so move from a higher level to a lower level. और कम डाउन टू का मतलब होता है when a situation is reduced to a certain outcome. Basically जब कोई एक सिचुएशन है वो एक नतीजे पे निकली है, एटलीस्ट कोई कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है, डिस्प्यूट चल रहा है, कोई नतीजा नहीं निकला है, आखिर में कुछ तो नतीजा निकला, that is the meaning of basically come down to. So basically the situation came down to an end, मतलब कंक्लूजन पे निकलना। तो जब कोई परिस्थिति का एक कंक्लूजन निकलता है तब हम यूज कर सकते हैं कम डाउन टू। ज्यादातर बोला जाता है the situation और the matter came down to an end. The next one is come down with. This is important. Come down with when you start to experience the symptoms of disease or illness, बीमारी। कम डाउन टू का मतलब होता है, सॉरी कम डाउन विथ का मतलब होता है कोई बीमारी होना। सपोज आपको फीवर हो गया तो आप बोल सकते हैं I came down with fever. तो this is a good one students, important है। कम डाउन विथ का मतलब होता है कोई बीमारी लगना। Come across, again a very important one. Come across same like run into और बम्प इनटू। कम अक्रॉस होते हैं जब हम किसी पर्सन से अचानक मिल जाते हैं या कोई चीज़ हमें अचानक मिल जाती है। सपोज आप अपना क्लोजेट साफ कर रहे हो और आपको कोई अपनी पुरानी स्कूल टाइम फोटोग्राफ मिल गई, तो आप बोल सकते हो I came across in this old photograph of mine या I came across this person. तो जब आप किसी पर्सन से या किसी चीज़ से अचानक मिल जाते हो, कोई चीज़ आपको अचानक मिल जाए या किसी पर्सन पे आप बम्प इनटू या रन इनटू कर जाते हो, तब हम यूज़ कर सकते हैं कम अक्रॉस। तो ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। Then come apart, come down with something, we already done. Then come forward. Come forward होता है किसी चीज़ को आगे लेके जाना। कम फॉरवर्ड मीन्स किसी चीज़ को आगे लेके जाना। जैसे come forward with your views, come forward and speak something in the class, जब आप वॉलंटरीली पब्लिक के सामने आते हैं कोई चीज़ रखने के लिए। कम ओवर, कम ओवर होता है जब हम किसी को अपने घर आने के लिए बोलते हैं, come over some time for a cup of coffee.
And come up with, when you think of an idea, solution or excuse. So come up with का मतलब होता है जब आपके दिमाग में एकदम से कोई आइडिया या एक्सक्यूज आ जाता है, he came up with a very good idea, इस तरीके से बोलते हैं ना, मतलब उसको बहुत ही अच्छा आइडिया आया। तो ये जितने हमने आज करे हैं कम के स्टूडेंट्स, इसमें जो आपके लिए बहुत important ones I tell you, एक है come about, this is important, come down with, come across and come up with. These four are very very important ones. Please do them, try to make sentences on them. Spoken English में try करिए।